जमानत पर छूटकर अमेरिका से आए हल्द्वानी के इंटरनेशनल ड्रग माफिया बनमीत नरूला को ईडी ने बुधवार शाम गिरफ्तार कर लिया। नरूला को बृहस्पतिवार को स्पेशल ईडी कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उसे सात दिन की ईडी की कस्टडी रिमांड में भेज दिया गया है। मामले से जुड़े बनमीत के भाई परमिंदर सिंह नरूला को भी अप्रैल में ईडी गिरफ्तार कर चुकी है। यूरोप और अमेरिका में ड्रग तस्करी करने वाला माफिया बनमीत नरूला हल्द्वानी का रहने वाला है। वो बीते डेढ़ दशक से यूरोप और अमेरिका में सक्रिय था। डार्क वेब मार्केट पर करोड़ों डॉलर का अवैध ड्रग का कारोबार किया, जिसके बाद साल 2019 में नरूला की हरकतें अमेरिकी सरकार को पता चली। इसके बाद उसे 2019 में लंदन में गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद उसे अमेरिका में शिफ्ट कर दिया गया। वहां पर कोलंबिया कोर्ट में उस पर मुकदमा चला और साल 2022 में उसे सात साल की कैद और 50 लाख डॉलर के जुर्माने की सजा सुनाई गई। नरूला को बीते अप्रैल में अमेरिकी कोर्ट से जमानत मिल गई और उसे भारत के लिए डिपोर्ट कर दिया गया, लेकिन भारत आते ही वो अंडरग्राउंड हो गया। ऐसे में बनमीत के भारत आने की खबर ईडी को जैसे ही लगी, एजेंसी ने 26 अप्रैल को घर में छापा मारा और यहां घंटों पूछताछ और पड़ताल के बाद बनमीत के छोटे भाई परमिंदर को गिरफ्तार कर लिया गया। परमिंदर से भी ईडी ने करीब 10 दिनों तक कड़ी पूछताछ की। इसके बाद अब फिर पता चला कि बनमीत नरूला अपने घर पहुंचा है। इस पर ईडी ने उसे पूछताछ के लिए देहरादून ऑफिस बुलाया था। यहां पर सात घंटे पूछताछ के बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया। बताया जा रहा है कि अभी ईडी नरूला बंधुओं के परिवार की संपत्तियों की जांच कर रहा है।